नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R.S News के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिरकार टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाला वो कौन सा एकमात्र खिलाड़ी है, उसी के बारे में। तो ऐसे में आप लोग बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। और हाँ, अगर आप लोग भी virendra sehwag को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और साथ में हमारे चैनल R.S News को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको क्रिकेट से जुड़ी तमाम जानकारियां और लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिल सके। तो चलिए अब आप लोग ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि वेस्टइंडीज के पूर्व सलामी बल्लेबाज क्रिस गेल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज हैं, राइट। और वहीं हम आप लोग को बता दें कि गेल ने चार सौ बासठ अंतर्राष्ट्रीय मैचों की पाँच सौ तीस पारियों में पाँच सौ चौंतीस छक्के लगाए हैं। तो इसी के साथ मन में एक प्रश्न उठता है कि अगर वनडे में क्रिस गेल ने सबसे ज्यादा छक्के लगाए हैं तो टेस्ट क्रिकेट में किसने लगाए होंगे। तो ऐसे में आज के इस वीडियो में हम उसी बारे में जानकारी को जानेंगे कि आखिरकार टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाला बल्लेबाज कौन है। और हाँ, मैं आपको पहले ही बता दूं कि वो क्रिस गेल तो बिल्कुल ही नहीं है। तो चलिए बात करते हैं इस लिस्ट में आगे बढ़ते हुए सबसे पहले पांचवें सबसे बड़े खिलाड़ी की। दोस्तों, इस लिस्ट में जो पांचवें खिलाड़ी हैं वो है virendra sehwag। जी हाँ, भारतीय पूर्व सलामी बल्लेबाज virendra sehwag टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाजों की सूची में पांचवें स्थान पर आते हैं। और वहीं virendra sehwag ने एक सौ चार टेस्ट मैचों की एक सौ अस्सी पारियों में एक हजार दो सौ तैंतीस चौके और इक्यानवे छक्के लगाए। तो वहीं आगे बढ़ते हुए अगर हम लोग बात करें चौथे नंबर के खिलाड़ी के बारे में, जो चौथे नंबर का स्थान आता है इस लिस्ट में, वो है जैक कैलिस। जी हाँ, चौथे स्थान पर साउथ अफ्रीका के पूर्व ऑलराउंडर जैक कैलिस आते हैं। जैक कैलिस ने एक सौ छियासठ टेस्ट मैचों की दो सौ अस्सी पारियों में एक हजार चार सौ अट्ठासी चौके और सत्तानवे छक्के लगाए थे, जिसके कारण वो चौथे स्थान पर इस लिस्ट में आते हैं। तो वहीं अगर आगे बढ़ते हुए हम बात करें तीसरे खिलाड़ी के बारे में, जो तीसरे खिलाड़ी इस लिस्ट में निकल के आते हैं वो है क्रिस गेल। जी हाँ, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले वेस्टइंडीज के पूर्व सलामी बल्लेबाज क्रिस गेल इस सूची में तीसरे स्थान पर आते हैं। और वहीं हम आपको बता दें कि क्रिस गेल ने एक सौ तीन टेस्ट मैचों की एक सौ बयासी पारियों में एक हजार छियालीस चौके और अट्ठानवे छक्के लगाए हैं। तो वहीं अब इस क्रम में आगे बढ़ते हुए हम बात करें दूसरे बड़े खिलाड़ी के बारे में, जो दूसरे बड़े खिलाड़ी इस लिस्ट में आते हैं वो है एडम गिलक्रिस्ट। जी हाँ, दूसरे स्थान पर साउथ अफ्रीका के पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज एडम गिलक्रिस्ट का नाम आता है। दरअसल गिलक्रिस्ट ने छियानवे टेस्ट मैचों की एक सौ सैंतीस पारियों में छह सौ सतहत्तर चौके और सौ छक्के लगाए थे। तो इसमें इसी के साथ गिलक्रिस्ट दूसरे स्थान पर मौजूद हैं। तो वहीं इंतजार हुआ खत्म और बात करते हैं उस पहले बड़े महान खिलाड़ी के बारे में जिसने टेस्ट क्रिकेट में भी छक्कों की बरसात की है। और इस लिस्ट में जो पहला बड़ा नाम निकल के आता है वो है ब्रेंडन मैकुलम का। जी हाँ, न्यूजीलैंड के पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज ब्रेंडन मैकुलम टेस्ट क्रिकेट के सिक्सर किंग के नाम से भी जाने जाते हैं। हम आपको बता दें तो वहीं हम आपको ये भी बता दें कि ब्रेंडन मैकुलम ने एक सौ एक टेस्ट मैचों की एक सौ छिहत्तर पारियों में सात सौ छिहत्तर चौके और एक सौ सात छक्के लगाए थे, जिसके कारण वो इस लिस्ट पे पहले नंबर पर आते हैं। और वहीं अब हम आपको दिखाते हैं कि आखिरकार वो टॉप दस बल्लेबाज कौन से हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा छक्के टेस्ट क्रिकेट में लगाए हैं। पांच तो हमने आपको बताई बताई दिए, और वहीं जो छठा स्थान है वो ब्रेन लारा का है, सातवां जो है वो कैरेंस है, और आठवां रिचर्ड्स के नाम है और नौवा और दसवां आप लोग की स्क्रीन के सामने दिखाया जा रहा है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं इस पूरी लिस्ट को विस्तार से। तो इसमें आप लोग हमें नीचे comment बॉक्स में comment करके जरूर बताइएगा कि आप लोग का इन पांचों खिलाड़ियों में से जो टॉप पांच वाले थे उनमें से कौन सा खिलाड़ी सबसे फेवरेट है। अपनी कीमती राय हमें नीचे comment बॉक्स में comment करके जरूर बताइएगा और हमें उम्मीद है कि आप लोगों को दिखाई गई ये जानकारी जरूर पसंद आई होगी। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर करना मत भूलिएगा। और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दबाइएगा। मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद।